नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। परिवहन विभाग ने निजी व सरकारी बसों का संशोधित किराया निर्धारित कर दिया है। बता दें कि अगले महीने परिवहन विभाग की तरफ से इस पर अंतिम मुहर लग जाएगी और इसके साथ ही बसों के किराए दर पर 15 से 20 रुपए की वृद्धि होगी। साथ ही साथ परिवहन विभाग ने इसको लेकर नए नियमों को नए नियमों का आदेश दिया है और नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। क्या है वो दिशा दिशा निर्देश और क्या वो नए नियम जारी हुए हैं, आइए बताते हैं आपको विस्तार से। परिवहन विभाग ने निजी व सरकारी बसों का संशोधित किराया निर्धारित कर दिया है। किराए की नई दरों को अगले माह क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय की ओर से अंतिम मुहर लगने के बाद इसे लागू कर दिया जाएगा। जानकारी के अनुसार किराए की नई दरों से लोगों की जेब पर कम से कम 15 से 20 रुपए का अतिरिक्त बोझ पड़ सकता है। विभाग ने बस मालिक और आम लोगों से संशोधित किराए के संबंध में दावा आपत्ति मांगी है, जिसे विभाग ने वेबसाइट पर डाल दिया है। संशोधित बस भाड़े को लेकर शिकायत नहीं होने पर इसे लागू कर दिया जाएगा। विभाग ने डीलक्स एसी, वॉल्वो व नगर बस सेवा के किराए की संशोधित दरें निर्धारित की है। नए आदेश के तहत साधारण बस सेवा के लिए डेढ़ रुपए प्रति किलोमीटर, डीलक्स एसी बस के लिए दो रुपए प्रति किलोमीटर और वॉल्वो व मर्सिडीज बसों के लिए दो दशमलव पाँच जीरो रुपए प्रति किलोमीटर की दर से नया किराया निर्धारित किया गया है। इसके अलावा सिटी बस सेवा के लिए पहले चार किलोमीटर के लिए एक दशमलव छह जीरो रुपए प्रति किलोमीटर और इसके बाद प्रत्येक दो किलोमीटर पर एक दशमलव पाँच शून्य रुपए के दर से किराए लेने का प्रस्ताव है। परिवहन विभाग ने लंबी दूरी की बसों में 101 से 250 किलोमीटर की दूरी तक बेसिक किराया दर के आधार पर निर्धारित किराए में 20 फीसदी और दो सौ इक्यावन किलोमीटर से ज़्यादा दूरी के लिए निर्धारित किराए में 30 प्रतिशत की कमी लाते हुए किराया निर्धारित करने को कहा है। परिवहन विभाग के नई दरें आधार निर्धारित करने का मकसद मनमाने किराए पर रोक लगाना है। पेट्रोल डीजल की बढ़ बढ़ी कीमतों के बाद बस संचालकों के मन मुताबिक किराया बढ़ा दिया है। विभाग नया किराया निर्धारित कर बढ़े किरायों को ही एकरूपता प्रदान करने की कोशिश की जा रही है। बिहार मोटर ट्रांसपोर्ट फेडरेशन के प्रदेश अध्यक्ष उदय शंकर सिंह ने कहा है कि नई दरों से यात्री किराए में 10 से 20 रुपए का अंतर आएगा। फेडरेशन परिवहन विभाग के यात्री किराए बढ़ाए जाने के प्रस्ताव का स्वागत करता है। हालांकि लंबी दूरी की बसों में 20% से 30% की छूट देने के प्रस्ताव पर विभाग को फिर से विचार करना चाहिए। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने बताया कि डीजल की दरों, बस की कीमत, मजदूरी, बीमा में हुई वृद्धि को लेकर बस भाड़े में बढ़ोतरी के लिए बस चालक व मालिक संगठनों ने मांग की थी, जिसके आलोक में प्रस्ताव प्राप्त हुआ है। इस पर सभी संबंध संबंधितों से आपत्ति व सुझाव मांगे गए हैं।
आपत्ति और सुझाव प्राप्त होने के बाद परिवहन विभाग की समिति इस पर विचार कर अंतिम निर्णय लेगी। बता दें कि क्षेत्र परिवहन प्राधिकार पॉइंट टू पॉइंट किराया निर्धारित करेंगे। नगर बस सेवा के लिए प्रथम स्टेज चार किलोमीटर का और अगला प्रत्येक स्टेज दो किलोमीटर का होगा। इसके साथ ही प्रत्येक बस पड़ाव पर बस भाड़े की तालिका भी रहेगी और निर्धारित दरों से अगर कोई अधिक भाड़ा वसूलेगा तो उस पर कार्रवाई भी की जाएगी। सभी बसों में एक शिकायत पंजी भी रहेगी। बता दें कि बसों के बढ़ते दरों के किराए पर अगले महीने परिवहन विभाग की तरफ से अंतिम मुहर लगाई जाएगी और इसके साथ ही परिवहन विभाग ने प्रत्येक बसों में शिकायत कट और इसके साथ ही परिवहन विभाग ने प्रत्येक बसों में एक शिकायत पेटी बनाने की भी का भी निर्देश जारी किया है और इसके साथ ही प्रत्येक चार किलोमीटर पर किराए दरों पर वृद्धि होगी। तो अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।